ऐसे ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।
नमस्कार, मैं हूँ शुभम शंखधर, आप देख रहे हैं Money9। समय हो गया है आपके favourite prime time show Money Central का। आज Money Central में कौन सी बड़ी खबरें हैं वो देखें उससे पहले Money9 के एडिटर अंशुमान तिवारी जी मेरे साथ स्टूडियो में जुड़ गए हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। खबरों पर चर्चा शुरू करें उससे पहले आप देखिए ऑन the show, जो बताएगी आपको कि आज कौन सी बड़ी खबरें हमारे शो का हिस्सा हैं जिनका विश्लेषण हम करेंगे। शुरुआत होगी, क्या बता रही सरकार की शुरुआती धान खरीद, EV बनाने वाली कंपनियों पर लगेगा जुर्माना, कितना मुश्किल है कोयले से आ, कोयले के आयात से छुटकारा, ये एलआईसी क्या करने जा रही, आगे क्या होगा रुपए का, और क्या वाकई गहरे संकट में फंस गई हैं दुनिया भर की टेक कंपनियाँ। मेटा ने 11,000 लोगों को निकाला, कितना गहरा संकट है ये भारत के लिए, इसके क्या मायने हैं, ये सब कुछ आज हम डिस्कस करेंगे। शुरुआत धान खरीद से। सरकार ने किसानों से खरीफ धान की खरीद को बढ़ा दिया है। 7 नवंबर तक देश भर में किसानों से 214 लाख टन गेहूँ की खरीद हो चुकी है, जो पिछले साल के मुकाबले करीब 7% ज्यादा है। पिछले साल इस दौरान देश से 208 लाख टन खरीफ धान की खरीद हुई थी। हालाँकि धान की यह खरीद मुख्य तौर पर पंजाब और हरियाणा से हुई है। धान की खरीद बढ़ने से सरकारी स्टॉक में अनाज की सप्लाई बढ़ाने में मदद मिलेगी, जो कई वर्षों के निचले स्तर पर आ गई थी। सर, धान खरीद के ये शुरुआती रुझान क्या बता रहे हैं?
जो प्रमुख राज्य हैं जहाँ से धान की खरीद होती थी, जो हमारे पास अभी आंकड़े उपलब्ध हैं उस हिसाब से सबसे ज़्यादा खरीद पंजाब और हरियाणा से हो रही हो रही है। लेकिन उत्तर प्रदेश से खरीद से खरीद में काफ़ी गिरावट है और वो गिरावट शायद वहाँ पर मौसम ख़राब होने के कारण, बाढ़ और सूखे के असर के कारण हो रही है। इस बार धान की खरीद केंद्र सरकार के लिए इसलिए बेहद महत्वपूर्ण है कि उस सेंट्रल पूल का स्टॉक काफ़ी नीचे है और ऐसा लग रहा है कि सरकार इस बार आवश्यकता से अधिक और शायद लंबे समय तक धान की खरीद करने की कोशिश करेगी। लेकिन दो चीज़ें जो इस पूरी खरीद खरीद के ट्रेंड में हमें आने वाले समय में करीब से देखनी होंगी वो ये कि पंजाब हरियाणा जो जो पहले से ही धान की खरीद में सबसे आगे हैं, उनके अलावा जो बाकी राज्य हैं, खासतौर से दक्षिण भारत के और मध्य भारत के राज्य हैं, उनका सरकार की, केंद्र सरकार की खरीद में कितना कंट्रीब्यूशन है, कितना योगदान होता है, क्योंकि वहाँ रूरल एरिया में जो डिमांड है, रूरल एरिया में जो ग्रामीण इलाकों में जो आय में कमी है, उसका बड़ा स्रोत धान की बिकवाली से और धान की बिक्री से आने वाला है। तो अगले तीन चार महीने ग्रामीण क्षेत्रों से निकलने वाली मांग की दृष्टि से सीधे तौर पर खरीफ की खरीद से या सरकार की खरीफ के दौरान धान की खरीद से जुड़े हुए हैं।
यूरोप में भारतीय मक्का के लिए मांग बढ़ रही है। रिपोर्ट की माने तो यूरोप में गैर जीएम मक्का की मांग है और भारत में पैदा होने वाला मक्का गैर जीएम ही होता है। यही वजह है कि यूरोप में कई खरीदार भारतीय मक्का की मांग कर रहे हैं। यूरोप मक्का का बड़ा बाजार है और वहां पर भारतीय मक्का की मांग बढ़ती दिखती है। तो भारत से मक्का के निर्यात में बढ़ोतरी हो सकती है अगर वहां से मांग निकलती दिखी। अभी तक भारत का मक्का जहां जाता है उनमें मुख्य रूप से दक्षिण पूर्वी एशियाई देश होते हैं। यूरोप को होने वाली सप्लाई ना के बराबर है। इस साल अप्रैल से अगस्त के दौरान भारत ने तेरह दशमलव तीन एक लाख टन मक्के का निर्यात किया है, जो पिछले साल इस दौरान साढ़े चौदह लाख टन के आसपास था। सर, भारत से गैर जीएम मक्का की मांग यूरोप में क्यों बढ़ रही है?
ये एक नया ट्रेंड है, हमको इस बार दिखाई दिया। और चूँकि भारत के से कई प्रमुख फसलों के निर्यात पर प्रतिबंध था, आ, हमने ब्रोकन राइस पर, टूटे हुए राइस के चावल के निर्यात पर प्रतिबंध देखा, गेहूँ और गेहूँ के उत्पादों के निर्यात पर प्रतिबंध था, तो उस दौरान मक्के की मांग या कॉर्न की मांग इस एरिया में बढ़ी है। और शायद इसकी दो बड़ी वजह हैं। एक तो ये कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में, में मक्का की कीमत काफ़ी ज़्यादा है और भारत का जो गैर जीएम मक्का है वो सस्ता है। अगर आप ट्रेड के, के सूत्रों से बात करें, हम बात करने की कोशिश कर रहे थे तो भारत तीन सौ दस डॉलर पर टन का रेट कोट कर रहा है, जबकि दुनिया में में कॉर्न की कीमत बढ़ी हुई है। यूरोप के हिस्से में ये खाने के लिए नहीं, लेकिन फीड में जो कैटल फीड है जानवरों को खिलाने के लिए, वहाँ इस मक्के की, गैर जीएम मक्के की डिमांड दिख रही है। इसके अलावा वियतनाम, मलेशिया से भी, श्रीलंका से भी भारतीय भारत की कॉर्न की डिमांड दिखाई दी है। अब ज़्यादा बड़ी वजह इस मांग के आने की ये है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कॉर्न की कीमतें कम हैं और भारत से अभी अच्छी डील निर्यातकों को मिल रही है।
देश में इलेक्ट्रिक वाहनों के उत्पादन में स्थानीय स्तर पर बने उपकरणों के इस्तेमाल को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने जिस फेम टू योजना की शुरुआत की है, उस योजना का लाभ लेने वाली अगर कोई कंपनी नियमों का उल्लंघन करती पाई गई तो उस पर जुर्माना लग सकता है और साथ में कंपनी को प्रतिबंधित भी किया जा सकता है। समाचार पत्र लाइव मिंट ने ये रिपोर्ट दी है। सरकार इलेक्ट्रिक वाहन बनाने वाली कंपनियों की तरफ से बनाई गई गाड़ियों की जांच कर रही है और पता कर रही है कि उनमें स्थानीय स्तर पर बने उपकरणों का इस्तेमाल हुआ है या नहीं हुआ है। सर, ये जो पूरी लोकलाइजेशन की स्कीम थी, क्या है ये स्कीम और इसमें क्या शुरुआत से ही कोई ऐसा स्ट्रक्चरल दिक्कत थी जो ये पूरी नहीं कर पाए मैन्युफैक्चरर?
हाँ शुभम, ये मामला पिछले करीब करीब एक डेढ़ महीने से भारत के इलेक्ट्रिक व्हीकल मैन्युफैक्चरर्स और खासतौर से जो दोपहिया वाहन बनाने वाली बनाने वाली कंपनियां और उन सरकार के बीच उलझा हुआ है। इसमें ओकिनावा हीरो इलेक्ट्रिक को फेम थ्री टू जो स्कीम है इसके वायलेशन का जिम्मेदार माना गया था। इनका उल्लंघन क्या था? सरकार की शर्त थी कि भारत में जो भी ई स्कूटर या ई बाइक्स बन रही हैं उनमें 50% कंपोनेंट से 50% पुर्जे भारत से स्रोत किए जाएंगे और इसका प्रमाण उन्हें सरकार के सामने प्रस्तुत करना होगा, तब उन्हें इस पर सब्सिडी मिलेगी जो पचास हज़ार रुपये पर पीस के हिसाब से या पर प्रोडक्ट के हिसाब से औसतन सब्सिडी मिलती है। ये पूरी की पूरी स्कीम इलेक्ट्रिक वाहनों को बढ़ावा देने के लिए पूरी तरह सब्सिडी पर आधारित स्कीम थी। अब यह दुविधा यह है, इसके बाद कई सारी कंपनियों ने अपने क्लेम फाइल किए। जो सरकार का नियामक है ऑटोमोटिव रिसर्च इंस्टीट्यूट, उसने पाया कि बहुत सारी सारी कंपनियों ने इसमें जो सामान लगाया है वो इम्पोर्टेड है और इसलिए उसने उन्होंने 50% लोकलाइजेशन या भारतीयकरण की शर्त को पूरा नहीं किया। अगर आप इसे करीब से देखें तो शायद ये स्कीम कहीं ना कहीं किसी किसी ढांचागत चुनौती का शिकार लगती है। अगर उद्योग से बात करें तो उनका कहना यह है कि जिन उपकरणों के लोकलाइजेशन की शर्त रखी गई वो भारतीय बाजार में उपलब्ध नहीं है और अभी भारत में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का इकोसिस्टम डेवलप नहीं हुआ है जिसमें बैटरी और तमाम पुर्जे भारत में बनने लगे।
उपलब्ध नहीं।
कंपनियों ने सब्सिडी के कारण, सरकार के प्रोत्साहन के कारण और बहुत तरह के इंसेंटिव के कारण फैक्ट्रियां लगाकर असेंबलिंग शुरू कर दी और वाहन बनाने शुरू कर दिए, लेकिन बैटरी और इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स के लिए उन्हें चीन पर, खासतौर पर चीन के आयात पर निर्भर रहना पड़ता है। अब सरकार सख्ती करने जा रही है कि जिन कंपनियों ने <clears throat> वायलेट किया है पचास परसेंट लोकलाइजेशन का नॉर्म, यानी उन्होंने इस, इस शर्त का पालन नहीं किया है, उन्हें इस स्कीम में शामिल होने से ही रोक दिया जाएगा। और अगर उन्हें इस स्कीम में शामिल होने से रोक दिया जाएगा तो एक बड़ी संख्या में आपूर्ति जो इन कंपनियों ने बनाई थी वो बाजार में नहीं आ पाएगी, क्योंकि फिलहाल ई स्कूटरों की बिक्री इस सब्सिडी के कारण ही दिखाई दे रही है और कंपनियां इसी सब्सिडी के कारण इसी, इसी का, इस, इसी स्कीम का फायदा लेने के लिए इस फेम टू स्कीम में आई थी।
सरकार Capital Gain Tax वसूलने की प्रक्रिया को सरल बनाने का विचार कर रही है और रिपोर्ट की माने तो बजट के दौरान इस बदलाव पर सरकार फैसला ले सकती है। रिपोर्ट में सरकारी अधिकारी के हवाले से कहा गया है कि Capital Gain Tax की व्यवस्था जटिल है और इसे सरल बनाने की जरूरत है। सर, क्या-क्या बदलाव करने की तैयारी चल रही है?
ये लगभग पिछले दो साल से महत्वपूर्ण टैक्स का सुधार चल रहा है। हालांकि कैपिटल गेन्स एक जटिल कॉम्प्लेक्स है, पर 2019 में जब डायरेक्ट टैक्स फोर्स की रिपोर्ट आई थी उसने इस बात की सिफारिश की थी। हालांकि इससे पहले भी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के अंदर कई सारे रिसर्च ग्रुप ये बता चुके हैं कि भारत में कैपिटल गेन्स टैक्स के ढांचे को बदला जाना चाहिए। इसमें दो तीन जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जहां बदलाव की संभावना दिखाई दे रही, भारत में आमतौर पर कैपिटल गेन टैक्स जो आ, होल्डिंग पीरियड है उस पर लगता है। तो जैसे अगर आप bond, debt fund, gold, ETF माने तो इन्हें इनके आ, इन्हें छत, इनके 36 महीने तक की होल्डिंग को कैपिटल गेन्स के दायरे में माना जाता है। सिफारिश है इसको घटाकर 24 महीने कर दिया जाए। एक सिफारिश जिस पर सरकार अभी विचार कर रही है, इसको उस, आ, इसे आ, इसका, आ, इसके प्रस्ताव पहले से सरकार के पास मौजूद हैं। इसी तरीके से जो लैंड्स की, की आ, जो आ, लैंड है, रियल एस्टेट है, इस पर करीब करीब 36 महीने का और अड़ता है, जिसे बढ़ाकर 48 महीने करने की बात है, क्योंकि ये माना जा रहा है कि इससे जो स्पेकुलेटिव बाइंग होती है रियल एस्टेट की उसे रोका जा सकता है। पर इन दोनों फैसलों के बड़े इंप्लीकेशंस हैं। कैपिटल गेन्स के सबसे ज़्यादा जो इसके असर हैं वो स्टॉक मार्केट पर और निवेशकों पर हैं, इसलिए अभी तक इस पर सहमति नहीं बन पा रही। लेकिन एक बार फिर बजट की तैयारी हमारे सामने शुरू हो चुकी है। दिसंबर से, आ, से बजट के प्रस्ताव और दस्तावेज बनने लगेंगे। सरकार, सरकार शायद निवेश को बढ़ावा देने के लिए, लंबे समय के लिए आ, के निवेश को प्रोत्साहन देने के लिए कैपिटल गेन्स के ढांचे में बदलाव कर सकती है। आ, ये बदलाव कितना होगा? आमतौर पर भारत में ये माना जाता है कि जो कोई भी एसेट 12 महीने से ऊपर या एक साल से ऊपर होल्ड की जाती है उसे लॉन्ग टर्म माना जाता है और 12 महीने से नीचे की जो एसेट है उसको शॉर्ट टर्म माना जाता है। लेकिन अलग-अलग उपकरणों के मामले में उसकी होल्डिंग के आधार पर उसका इंडेक्सेशन होता है और वो 24 महीने से 36 महीने के तक हो सकती है। टैक्स के इस मामले पर मैं, मैं बहुत सारे लोगों की रुचि अब कैपिटल गेन्स में बढ़ रही है शुभम। उसकी वजह यह कि स्टॉक मार्केट में निवेश बढ़ रहा है, लोग ज़मीन जायदाद खरीदते हैं और उसके बाद जब उसे बेचने जाते हैं तो उन्हें पता चलता है कि इसमें तो कैपिटल गेन्स का भी कैलकुलेशन शामिल होता है।
केंद्रीय कोयला मंत्री प्रहलाद जोशी ने जरूरत को पूरा करने के लिए कोयला दो हज़ार चौ, ऊर्जा जरूरत को पूरा करने के लिए कोयला 2040 तक मुख्य स्रोत रहेगा, ऐसा कहा है। कोयला मंत्री ने कहा है कि कोयला एक सस्ता ईंधन है और भारत में इसकी मांग पीक आना अभी बाकी है। ऐसे में निकट भविष्य में कोयले से दूरी नहीं बनाई जा सकती। पिछले साल तक पूरी दुनिया ईंधन के तौर पर कोयले को हटाए जाने की मुहिम चला रही थी, लेकिन रूस यूक्रेन युद्ध की वजह से दुनिया भर में एनर्जी की महंगाई तेजी से बढ़ी और दुनिया के कई देश वापस अपनी ऊर्जा ज़रूरतों के लिए कोयले की तरफ लौट रहे हैं। आपको ध्यान होगा, हमने इस पर एक पूरा इकोनॉमिकम भी किया था जिसमें हमने बोला था कि जाने वाला पल आने वाला है, जिसकी विदाई हो रही थी वो दोबारा लौट रहा है। सर, भारत के संदर्भ में इस बयान के क्या मायने हैं?
भारत ने एक तरह से अपनी कोयले को लेकर अपनी व्यवस्था और अपनी रणनीति सामने रख दी है और इसे इस संदर्भ में देखा जाना चाहिए कि भारत ने जो ग्लासगो में जो अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण सहमति बनी थी, उसमें पर्यावरण में उत्सर्जन घटाने के लिए उन शर्तों पर शामिल होने की पर सहमति दी थी, जिन शर्तों में अब में ओवरऑल ग्लोबल वार्मिंग रोकने के कदम उठाए जाने। हालांकि कोयले कोयले का इस्तेमाल रोकने का जो समझौता था उससे भारत अलग था, पर जो शर्त थी वो ये थी कि 2025 तक विकसित देश कोयले का प्रयोग बिजली बनाने में खत्म कर देंगे और भारत और विकासशील देशों को 2030 तक अपने कोयले के उत्पाद के उत्पादन, खपत और कोयले से बिजली बनाने में कमी करनी होगी। भारत ने आज अपनी तरफ से स्पष्ट कर दिया है कि वो अगले 20 साल तक कम से कम 2040 तक कोयले पर निर्भर रहेगा और ये अंतर्राष्ट्रीय कोयला बाजार के लिए एक बड़ी और महत्वपूर्ण खबर है, क्योंकि इसके आसपास बहुत सारी रणनीतियां, बहुत सारा निवेश केंद्रित दिखाई देता है। यूरोप के देशों ने भी रूस यूक्रेन युद्ध के बाद अपने आप को वापस कोयले की तरफ भेजने की कोशिश की है। हालांकि यूरोप की अर्थव्यवस्थाएं ज़्यादा कोशिश इस बात की कर रही हैं कि उन्हें गैस मिलने लगे और गैस की आपूर्ति के कारण वो कोयले पर निर्भरता को न बढ़ाएं, लेकिन कहीं-कहीं तात्कालिक तौर पर पुराने कोयले के संयंत्र शुरू किए जा रहे हैं। पिछले दस एक साल में यूरोप ने बहुत तेजी से और अमेरिका ने बहुत तेजी से अपने को कोयला आधारित थर्मल एनर्जी से बाहर निकाला है, जबकि भारत और चीन ने बिल्कुल उसके उल्टे थर्मल एनर्जी पर अपनी निर्भरता काफ़ी ज़्यादा बढ़ाई है। अगर आप ध्यान से देखें शुभम, तो पिछले 10-12 सालों में भारत में जितनी भी मेग पावर कैपेसिटीज ऐड हुई हैं वो सारी थर्मल पावर में और कोयले में हुई हैं, चाहे वो अल्ट्रा मेगा पावर प्लांट हो या नई कैपेसिटीज़ हों। और भारत में जितनी पावर कैपेसिटी उसका सबका लगभग अस्सी फीसदी हिस्सा कोयले पर आधारित है। अब यहाँ से से दुनिया के कोयला बाजारों बाजारों में इस बात के के संकेत जाएंगे कि भारत को आने वाले समय में कोयले की जरूरत होगी। अब बड़ा बड़ी चुनौती इसके बाद दूसरी है भारत के लिए। यदि भारत 2040 तक कोयले पर निर्भर रहता है तो उसे एक तो पर्यावरण संबंधी शर्तों का और लक्ष्यों का क्या करना होगा, क्या भारत के लोग, भारत में बिजली उतनी ही प्रदूषित बनी रहेगी, और अगर उस प्रदूषित बिजली के साथ नहीं जीना होगा तो बिजली घरों को ग्रीन करने के लिए, उनका कोयला सुरक्षित बनाने के लिए पर्यावरण के लिए, और जिसको हम ग्रीन ग्रीन थर्मल पावर कहते हैं, उसमें बड़ा निवेश करना होगा। एक चीज़। दूसरी चीज़ ये कि हमने पिछले एक साल में भारत में कोयले की पूरी अर्थव्यवस्था को लड़खड़ाते और बिगड़ते देखा है और हम बड़े पैमाने पर आयात करने की तरफ गए। इस साल भारत ने रिकॉर्ड इंपोर्ट किया दुनिया में कोयले का, जो कि जबकि भारत दुनिया में पांचवा कोयले का भंडार रखता है। अब इस सवाल का जवाब कैसे मिलेगा कि भारत अगर 2040 तक कोयले पर निर्भर है तो कोयला भारत से निकाले अब निकाला भी जा पाएगा या आयात होगा?
सर, आगे ये भी कहा गया है कि अगले साल तक हम आत्मनिर्भर हो जाएंगे, आयात आयात की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इतना आसान है ये?
इसे थोड़ा सा फिंगर्स क्रॉस्ड के करके लिए के हम आ, जो वास्तविकता दिखती है उस हिसाब से इस बयान को थोड़ा थोड़ा सा उत्साहपूर्ण माना जा सकता है। मैं याद है कि पिछले साल सर आ, सरकार ने कोयला मंत्रालय ने एक शिविर किया था गुजरात में केवड़िया में, जिसमें कहा था कि 2022 से भारत पूरी तरह थर्मल जरूरतों के लिए कोयले का इंपोर्ट बंद कर देगा, केवल कोकिंग Coal का इंपोर्ट किया जाएगा। और 2022 आया तो हम बिल्कुल दूसरी दिशा में चले गए, हम जितना कोयला पहले इंपोर्ट कर रहे थे उससे कहीं ज़्यादा इंपोर्ट करने लगे। शायद कोयला मंत्री का जो उत्साह है या जो आशा है वो इस बात पर निर्भर है कि अभी 141 कोयला खदानों को खोला गया है, जिसमें कि निजी निवेश को आमंत्रित किया गया है। इन खदानों का उन्होंने इस बात का जिक्र भी किया है कि 141 जो माइंस हैं जिन्हें दिया गया है और उन, उन माइंस में निवेश आएगा और कंपनियां कोयले का उत्पादन शुरू करेंगी। इसमें एक और महत्वपूर्ण बात समझना ज़रूरी है कि Coal India के बाहर कोयले का उत्पादन बढ़ाने की कोशिश सरकार शुरू कर रही है, क्योंकि Coal India पर निर्भरता भारत को अंततः निर्यात की तरफ ले गई है। तो भारत की जो सबसे बड़ी कोयला कंपनी है वो उतना कोयला ज़रूरत के मुताबिक समय पर नहीं दे पाती। तो सब कुछ इस बात पर निर्भर है शुभम कि ये जो माइंस का प्राइवेटाइजेशन या माइंस का जो का की जो ऑक्शन हो रहे हैं उसमें कितनी कंपनियां निवेश करती हैं, और अगर वो निवेश नहीं सक्सेसफुल होता, क्योंकि पिछले तजुर्बे मिले जुले रहे हैं, बारह तेरह चौदह राउंड के जो Coal माइंस के ऑक्शन हुए थे उनमें बहुत कम माइंस उठाई गई थी, लोगों ने निवेश किया था।
मांग कितनी
तो अगर ये निवेश नहीं आता, कोयले का घरेलू उत्पादन नहीं बढ़ता और 2040 तक भारत की थर्मल एनर्जी के एनर्जी के लिए कोयले की ज़रूरत होती है, तो भारत की अंतर्राष्ट्रीय कोयले पर के आयात पर निर्भरता बढ़ सकती है। हमें यह भी ध्यान रखना होगा कि भारत को अपनी जीडीपी बढ़ाने के लिए ऊर्जा की खपत और मांग में कई गुना बढ़ोतरी करनी पड़ेगी, और अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स लाए जाते हैं तो बिजली की मांग और ज़्यादा भारत में बढ़ेगी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की ज़रूरत के लिए।
जीवन बीमा कंपनी एलआईसी शेयर बाजार में अपने शेयर को सपोर्ट करने के लिए कुछ कदम उठा सकती है। रिपोर्ट की माने तो कंपनी गैर पार्टिसिपेटरी फंड से पैसा निकालकर निवेशकों के लिए डिविडेंड और बोनस की घोषणा कर सकती है। इसको लेकर कंपनी का बोर्ड जल्द फैसला ले सकता है। शेयर बाजार में जब से एलआईसी का शेयर लिस्ट हुआ है तब से शेयर का भाव आईपीओ के नीचे है। ऐसे में कंपनी की तरफ से ऐसे कदमों की घोषणा की संभावना है जो शेयर बाजार में निवेशकों को कंपनी में थोड़ा सा भरोसा बढ़ा सकें, उनको आकर्षित कर सकें। सर, क्या करेगी एलआईसी, क्या करने जा रही है दरअसल?
ये एक बड़ा बदलाव है। हालांकि सूत्रों के हवाले से रिपोर्ट हो रहा है, एलआईसी के बारे में दो सूचनाएं हमारे पास और शेयर बाजारों में तैर रही हैं। एक सूचना ये कि एलआईसी अपने शेयर की कीमत में गिरावट को रोकने के लिए और निवेशकों का भरोसा बनाए रखने के लिए बोनस की की तैयारी कर रही है। हालांकि सरकार की तरफ से इसे पुष्ट नहीं किया गया। लेकिन दूसरी खबर यह भी है कि एलआईसी अपने शेयर में निवेशकों का के भरोसे के लिए डिविडेंड बढ़ाने की कोशिश कर रही है। कैसे होगा? पहले जैसा शुभम ने आपको बताया कि एलआईसी अपनी लिस्टिंग के बाद करीब करीब 35% नीचे है स्टॉक, और माना जा रहा है कि करीब 2.2 लाख करोड़ रुपए के आसपास की निवेशकों की पूंजी उड़ चुकी है, खत्म हो चुकी है, जो एलआईसी के निवेशक थे। हमें याद होगा शुभम कि जब एलआईसी का आईपीओ आया था तो एलआईसी ने अपने अपने पूरे आईपीओ में दो फंड्स अलग अलग रखे थे, एक शेयर होल्डर्स का फंड था और एक पार्ट एक नॉन पार्टिसिपेंट एलआईसी के एलआईसी के पॉलिसी होल्डर्स का फंड था। इस पॉलिसी होल्डर फंड में करीब ग्यारह दशमलव सत्तावन लाख करोड़ रुपए जमा है। इस तरीके की चर्चाएं हैं कि इस फंड में से करीब करीब एक दशमलव आठ लाख करोड़ रुपए, यानी करीब करीब 22 बिलियन डॉलर के आसपास का पैसा निकालकर शेयर होल्डर्स फंड्स में ट्रांसफर किया जाएगा, ताकि शेयर धारकों का भरोसा बेहतर करने के लिए, स्टॉक की कीमत को थोड़ा प्रॉप अप करने के लिए, ऊपर बढ़ाने के लिए निवेशकों को बेहतर डिविडेंड दिया जा सके। और ये एक बड़ा शिफ्ट होगा, क्योंकि ये माना गया था कि पॉलिसी होल्डर्स का फंड अलग रहेगा, वो स्टॉक मार्केट के प्रोसेस से दूर रहेगा। अगर एलआईसी ऐसा करती है तो ये एक, एक, एक नया बदलाव होगा, लेकिन बाजार इसको लेकर काफ़ी उत्सुक है और ये खबरें लगातार चर्चा में है कि एलआईसी अपनी, अपने शेयर होल्डर्स फंड का इस्तेमाल अपने स्टॉक्स को डूबते या गिरते स्टॉक्स को बचाने के लिए कर सकती है।
अब समय Money9 की स्पेशल रिपोर्ट का। आज की स्पेशल रिपोर्ट बड़ी स्पेशल है, वो इसलिए क्योंकि वो ये बता रही है कि भारत में कितने लोग अपनी बचत बैंकों में रखते हैं। देखिए स्पेशल रिपोर्ट।
बचत की जब भी बात आती है तो अधिकतर भारतीय बैंकों में ही अपना पैसा रखना पसंद करते हैं, फिर चाहे अमीर हो, गरीब हो या फिर मिडिल क्लास। पैसा बचाकर रखने के लिए सभी की पहली पसंद बैंक ही है। भारतीय परिवारों पर किए गए Money9 के सर्वे से ये जानकारी निकलकर सामने आई है। सर्वे में पता चला है कि चौंसठ फीसद भारतीय परिवार अपनी बचत को बैंकों में रखना पसंद करते हैं और जैसे-जैसे कमाई बढ़ती जाती है वैसे-वैसे बचत को बैंकों में रखने वाले परिवारों की संख्या भी बढ़ती है। सर्वे बताता है कि पंद्रह हजार रुपए से कम मासिक कमाई करने वाले बासठ फीसद परिवारों ने बचत को सहेजने के लिए बैंकों को पहली पसंद बनाया है और हर महीने पचास हजार से ज्यादा कमाई वाले सतासी फीसद परिवार अपनी बचत को बैंकों में रखते हैं। Money9 का सर्वे बताता है कि बैंकों में बचत को रखने के मामले में अधिकतर राज्यों के परिवार राष्ट्रीय औसत से ऊपर हैं। पश्चिम बंगाल और ओडिशा के बयासी फीसद परिवार बचत को बैंकों में रखना पसंद करते हैं। इसके अलावा दिल्ली के अस्सी फीसद तथा हरियाणा और महाराष्ट्र के चौहत्तर फीसद परिवार बचत को बैंकों में रखते हैं। हालाँकि इस मामले में आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, बिहार और झारखंड की स्थिति राष्ट्रीय औसत से बहुत नीचे है। इन राज्यों के आधे परिवार भी बचत को बैंकों में नहीं रखते। हालाँकि पूरे देश में हुए सर्वे से पता चलता है कि देश में सत्तर फीसद भारतीय परिवारों ने बचत बचा कर रखी हुई है और बैंकों के अलावा बचत को सहेजने के लिए दूसरी पसंद पोस्ट ऑफिस है। इनके अलावा भारतीय परिवार बचत के लिए जीवन बीमा, सोना और गैर बैंकिंग फाइनेंस कंपनियों की लघु बचत योजनाओं को भी खरीदते हैं। लेकिन हाल के दिनों में ब्याज दरों में हुई जोरदार बढ़ोतरी की वजह से बचत के अन्य विकल्पों के बजाय बैंकों में पैसा रखने का ट्रेंड तेजी से बढ़ा है। 21 अक्टूबर को खत पखवाड़े के दौरान देश भर के बैंकों में कुल एक सौ बहत्तर दशमलव नौ लाख करोड़ रुपए का डिपॉजिट दर्ज किया गया। पिछले साल के मुकाबले इसमें करीब दस फीसद की ग्रोथ है और देश में ब्याज दरों में बढ़ोतरी का जो सिलसिला बना हुआ है उसे देखते हुए लग रहा है कि आने वाले दिनों में बैंक में डिपॉजिट और बढ़ सकता है। Money9 के लिए सुभाष सुमन।
बचत का ये आंकड़ा जहाँ से निकला वो है भारत की जेब का सर्वे, जो Money9 ने खास आपके लिए देश का सबसे बड़ा और पहला पर्सनल फाइनेंस सर्वे किया है। अगर बचत के अलावा भी आप इस सर्वे से जुड़ी और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं और बारीकियां समझना चाहते हैं तो Money9 का ऐप डाउनलोड कीजिए, वहाँ ढेर सारा कंटेंट तैयार है जो आपका इंतज़ार कर रहा है। आप जाइए और कमाई, खपत, बचत से जुड़े तमाम एस्पेक्ट समझिए इस सर्वे से। अमेरिका और यूरोप के देश दिसंबर से रूसी तेल के भाव पर कैपिंग लगाने की योजना बना रहे हैं और ऐसा माना जा रहा है कि कैपिंग लगने पर रूस भी कच्चे तेल के उत्पादन में कटौती कर सकता है। ओपेक प्लस संगठन में हुए करार के तहत रूस को रोजाना 110 लाख बैरल तेल का उत्पादन करना है, लेकिन अभी भी वह लक्ष्य से 11 लाख बैरल कम तेल उत्पादन कर रहा है। एनर्जी डेवलपमेंट सेंटर के मुताबिक दिसंबर तक उसके रोजाना उत्पादन में कटौती 15 से 17 लाख बैरल तक पहुंच सकती है और दिसंबर तक यह अनुमान है कि रोज, रूस रोजाना 90 लाख बैरल तक अपना उत्पादन घटा देगा। सर, ये किस तरीके की पेशबंदी है, किस तरीके की तैयारी चल रही है रूस और ओपेक की तरफ से?
शुभम, इस पर हम लोगों ने पिछले हफ्ते में भी चर्चा की थी और लगातार हम देख रहे हैं कि हमने ये कहा था कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में मंदी की संभावनाएं, महंगाई न थमने की संभावनाओं के बाद भी अगर बाजार में पर्याप्त तेल नहीं आ रहा और कच्चे तेल की कीमतें नब्बे डॉलर से ऊपर बनी हुई हैं, जो कल तक अट्ठानवे, सत्तानवे, अट्ठानवे डॉलर के आसपास थी, तो उसकी बड़ी एक वजह थी कि बाजार में पर्याप्त तेल की आपूर्ति नहीं हो रही है। रूस अपनी तरफ से इस बात के संकेत दे रहा है कि वो अपने उत्पादन को, अगर वो कैपिंग आती है, यानी उसकी कीम, उसके तेल को एक निर्धारित कीमत से ऊपर नहीं बिकने दिया जाता, यूरोप के देश ये प्रतिबंध या पाबंदी लगाते हैं, तो रूस का उत्पादन करीब करीब 1.5 मिलियन बैरल पर डे तक गिर सकता है, यानी इतनी आपूर्ति या इतनी सप्लाई बाजार में कम हो सकती है। रूस की पेशबंदी ये है कि ये घोषणा या संकेत देने के बाद अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतें ऊपर रहें और कच्चे तेल की कीमतें अगर नब्बे, पचानवे, सौ डॉलर के आसपास जाती हैं, जिसकी संभावना बनती दिखती है, तो शायद यूरोपीय देशों और अमेरिका पर यह दबाव रहेगा कि वो रूस के तेल पर कैपिंग ना करें। रूस ये भी धमकी दे चुका है कि वो, वो अंतर्राष्ट्रीय बाजार को कच्चे तेल की सप्लाई पूरी तरह बंद कर देगा अगर उसके oil पर कैपिंग लगाई गई। अब ये दुविधा है कि जिस, जिस वजह से पूरी दुनिया महंगाई से जूझ रही है, उस वजह का एक बड़ा हिस्सा अभी भी रूस के नियंत्रण में है और अगर रूस का तेल बाजार में नहीं आया या बंद हो गया या रूस की आपूर्ति नहीं आई, तो इसका असर अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतों को कम करने की जो कोशिशें हैं उन पर दिखाई देगा।
सर, ओपेक का क्या रुख होगा इस स्थिति में?
ओपेक दोनों तरफ से फायदे में है। अगर हम ओपेक के पूरे उत्पादन का आंकड़ा पिछले पाँच छः महीनों का देखें तो रूस उसमें एक बड़ा पार्टनर था, पर रूस का उत्पादन लगातार गिर रहा है और रूस का उत्पादन गिरने की एक बड़ी वजह भी है क्योंकि जो रूस के सबसे बड़े बायर थे यूरोप के देश, उनको आपूर्ति बंद हो चुकी है। अब रूस जो भी तेल बेच रहा है वो सी रूट के जरिए ओपन मार्केट में सेल कर रहा है, जो भारत और चीन जैसे देशों के, पा, के पास जा रहा है, पर जो बहुत बल्क और बड़े बायर थे रूस के, के यूरोप, वहाँ अब तेल नहीं जा रहा है। ओपेक देश ये देख रहे हैं कि अगर रूस का उत्पादन बाजार में नहीं आता तो भी उनको फायदा है, क्योंकि उनका उत्पादन बाजार में ना आने का मतलब है कि बाजार में तेल की कीमतों में और ज़्यादा बढ़ोतरी होगी और इस बात की संभावना शायद दिखाई दे रही है कि रूस का के उत्पादन में बाजार में, में आपूर्ति और कम हो जाएगी और ये ओपेक के लिए फ़ायदे का सौदा होगा। दूसरी बात यह कि ओपेक ने, आ, ने अमेरिका में बहुत सफलता के साथ, अमेरिका ने पिछले सालों, पिछले कुछ महीनों में, पिछले कुछ हफ्तों में हम कहें, अपने स्ट्रेटेजिक रिजर्व से, से बाजार में ह्यूज तेल छोड़ा है। इसके बाद भी ओपेक के देशों ने अपने उत्पादन को इस तरह मैनूवर किया है, इस तरह घुमाया है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। लगातार कच्चे तेल की कीमतें crude oil नब्बे पचानवे डॉलर के आसपास बना हुआ है और यही ओपेक की गणित है जिस गणित में ओपेक ये देखने की कोशिश कर रहा है कि अगर रूस का कच्चा तेल बाजार में नहीं होता है तो फिर तेल की कीमतों में एक बड़ी बढ़ोतरी की कोशिश वो और करेंगे।
डॉलर के मुकाबले भारतीय करेंसी रुपए में आज गिरावट देखी जा रही है, लेकिन पिछले तीन दिन में रुपए ने लगातार तेजी दिखाई है। डॉलर इंडेक्स में आई नरमी की वजह से रुपए को सहारा मिला था और साथ में भारतीय शेयर बाजार में विदेशी निवेशकों की खरीदारी बढ़ने से भी रुपए को मजबूती मिली थी। पिछले दस दिनों में विदेशी निवेशकों ने भारतीय शेयर बाजार में करीब तीन अरब डॉलर के शेयर खरीदे हैं। उधर रुपए को मजबूती देने के लिए सरकार ने विदेश व्यापार नीति में बदलाव करके उन निर्यातकों को भी export बेनिफिट देने का फैसला किया है जो रुपए में अपना ट्रेड सेटल करेंगे। सर, दो सवाल साथ साथ। पहला, रुपए में ये जो तात्कालिक कमजोरी आई क्यों आई, और दूसरा, अब आने वाले दिनों में ऐसा कौन सा बड़ा घटनाक्रम होगा जिससे रुपए की दिशा दरअसल तय होगी कि मजबूती आनी है या फिर कमजोरी दिखने लगेगी?
रुपए की आ, की कीमत में जो मजबूती हमको दिखाई दी पिछले दो दिन की, वो डॉलर आ, इंडेक्स में गिरावट के कारण थी और पूरी दुनिया की मुद्राओं में उसका असर दिखा और भारतीय रुपए में भी ठीक ठाक मजबूती दिखाई दी। लेकिन आज सुबह से रुपए में वापस गिरावट शुरू हुई। इसकी दो बड़ी वजह हैं। जो सबसे महत्वपूर्ण जानकारी आज रात तक जब जब तक जब आप इस शो को देख रहे होंगे तब तक शायद वो आंकड़ा सामने आ चुका होगा। आज अमेरिका का सबसे महत्वपूर्ण आंकड़ा आने वाला है, जो अमेरिका में खुदरा महंगाई का आंकड़ा है और उस आंकड़े के आधार पर दुनिया के बहुत सारे देशों में, बहुत सारे बाजारों में ऐसे कयास चल रहे हैं कि अगर खुदरा महंगाई का की दर जो लॉन्ग टर्म एक्सपेक्टेशन है उससे थोड़ा नीचे रहती है तो शायद फेडरल रिजर्व पर इस बात का दबाव बनेगा कि वो अपनी ब्याज दरों में बढ़ोतरी की रफ्तार को कम करे। लेकिन जो जितना लोग ऐसा मान रहे हैं उससे ज़्यादा लोग ऐसा मान रहे हैं कि ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। पहली चीज़ तो लोग ये मान रहे हैं कि खुदरा महंगाई के आंकड़े में कोई बहुत बड़ी कमी आने की गुंजाइश नहीं, थोड़ी कमी आएगी। और दूसरी चीज़ ये है कि कल जो रिचमंड के फेड प्रेसिडेंट हैं, जो रीजनल फेड चेयर्स हैं अमेरिका की फेडरल रिजर्व की, उनका एक बयान, थॉमस बाकिन का एक बयान आया है कि सेंट्रल बैंक किसी भी तरीके से अपने महंगाई कम करने और ब्याज दरें घटाने के प्लान से बैक ऑफ नहीं करेगा। और उन्होंने एक और महत्वपूर्ण बात कही जिसके बाद हमने आज बाजारों में में तेज गिरावट भी देखी इसी वजह से, नहीं तो कल तक बाजार इस उम्मीद में थे कि अगर थोड़ी भी महंगाई कम आई तो फेडरल रिजर्व की तरफ से संकेत दिया जाएगा कि ब्याज दरों में बढ़ोतरी की रफ्तार धीमी हो सकती है। उन्होंने ये भी कहा कि जो इन्फ्लेशन और जो महँगाई है उसे नॉर्मल स्तर पर पहुँचने में बहुत लंबा समय लग सकता है। जो इन्फ्लेशन की स्टेबिलिटी है और इसलिए ऐसी स्थिति में फेडरल रिजर्व ऐसी कोई रिस्क नहीं लेगा जिससे महँगाई की दर में जो पर जो दबाव बनने की शुरुआत हो रही है वो कम हो जाए और महँगाई वापस बढ़ना शुरू कर दे। और अगर ये घटनाक्रम इसी दिशा में जाता है, यानी फेडरल रिजर्व अपनी ब्याज दरों में बढ़ोतरी की रफ्तार को उसी तेजी से जारी रखता है, सीपीआई का आंकड़ा अगर थोड़ा बहुत नरम गरम होता भी है तो उसका असर हमें रुपए पर दिखाई देगा। और इसलिए आज पूरी दुनिया के देश या बाजार करीब से अमेरिका के इस महँगाई के आंकड़े पर निगाह रखे हुए हैं।
मंदी की आशंका को देखते हुए दुनिया भर की दिग्गज टेक कंपनियों ने अपने यहाँ कर्मचारियों की छंटनी शुरू कर दी है। ट्विटर पहले ही आधे कर्मचारियों को निकाल चुका है और अब फेसबुक और इंस्टाग्राम की पेरेंट कंपनी मेटा ने भी दुनिया भर में 11,000 कर्मचारियों की छंटनी की है। माइक्रोसॉफ्ट और अल्फाबेट जैसी कंपनियाँ भी छंटनी की योजना बना रही हैं और कंपनियाँ नए कर्मचारियों की भर्ती भी नहीं कर रही हैं। भारत में भी टेक कंपनियों ने कर्मचारियों की छंटनी की है। मंदी की आशंका से टेक कंपनियों के मुनाफे घट रहे हैं और कई कंपनियाँ घाटों में बढ़ोतरी ना हो या मुनाफे उनके ना घटें बहुत ज़्यादा, इसलिए अपने खर्चों को घटा रही हैं और इसके लिए कर्मचारियों को निकाला जा रहा है। सर, पहला सवाल, मेटा सबसे नई बात है ग्यारह हज़ार, इससे पहले कहां कहां बड़ी छंटनी दिख चुकी है?
शुभम, मुझे लगता है कि पूरी दुनिया में संगठित क्षेत्र में रोजगारों का कत्लेआम मचा है और ये कत्लेआम उन क्षेत्रों में हो रहा है जिन क्षेत्रों को सबसे ज़्यादा संभावना में सबसे ज़्यादा पोटेंशियल माना गया था और ये कहा गया था कि इन कंपनियों के पास अकूत प्रॉफिट्स हैं, ये कंपनियां बहुत अच्छा काम कर रही हैं। कल मार्क जुकरबर्ग ने कहा कि कंपनी के मुनाफे ठीक नहीं हैं, हमने ज़्यादा एम्प्लॉयज़ रख लिए थे और उन्होंने एक साथ ग्यारह हज़ार एम्प्लॉयज़ को निकाल दिया। मास layoffs दुनिया में में एक बड़ा घटनाक्रम है। आमतौर पर नौकरी में छंटनी या निकाला जाना एक अलग पहलू है, पर जब मास layoff होते हैं, एक साथ नौकरियों से लोग निकाले जाते हैं बड़ी संख्या में, तो उनका असर बड़ा होता है। हमने फेसबुक देखा, हमारे पास ट्विटर है, सिटी ग्रुप है, इसके अलावा कुछ बैंकर्स हैं, मॉर्गन स्टेनले उन्होंने निकाला, इंटेल में छंटनी हुई है, माइक्रोसॉफ्ट में छंटनी हुई है, नेटफ्लिक्स में छंटनी हुई है। पूरा का पूरा सिलिकॉन वैली और तक, और तकनीकी क्षेत्र एक महीने के भीतर, अक्टूबर महीने के भीतर पैंतालीस हजार नौकरियाँ खत्म कर चुका है। यानी पैंतालीस हजार लोग नौकरियाँ, लोग जो पिछले महीने तक अपने काम पर आ रहे थे उन्हें तीन महीने या चार महीने के रिटायर के, के जॉब फायर बेनिफिट्स के साथ बाहर कर दिया गया है। ये पूरे टेक्नोलॉजी स्पेस के लिए बड़ा शॉकिंग है, क्योंकि फेसबुक ने तो अपने बनने के बाद शायद सबसे बड़ा layoff किया है और इस आ, ये इसने टेक्नोलॉजी स्पेस में jobs की संभावनाओं को लेकर, jobs की सिक्योरिटी को लेकर पूरी दुनिया में एक नए तरीके की बहस शुरू कर दी है।
सर, अब ये तो आपने बता दिया कि पैंतालीस हज़ार लोगों की नौकरी चली गई जो पिछले हफ्ते तक आ रहे थे, लेकिन क्या वाकई टेक कंपनियाँ इतने बड़े संकट में है कि इतने बड़ी मास फायरिंग की जाए? क्योंकि अगर रिजल्ट देखें, मुनाफे देखें तो अभी तो ठीक है, एक क्वार्टर हुआ था,
और यही चीज़ हमें, हमको सोचने पे मजबूर करती है कि जिन कंपनियों को भारत को पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा मुनाफा देने वाली, सबसे ज़्यादा फ़ायदे देने वाली कंपनियां माना जाता है, अल्फ़ाबेट का जून आ, का जो गूगल की पेरेंट कंपनी है उसका जून आ, के क्वार्टर का 2000 का जो इनकम स्टेटमेंट है उसके हिसाब से उसका नेट प्रॉफिट करीब 16 बिलियन डॉलर है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट 19 बिलियन डॉलर था था। अमेजन को थोड़ा लॉस जरूर हुआ है, लेकिन अमेजन का के नेट लॉसेस काफ़ी कम है, दो बिलियन डॉलर के आसपास, करीब तीन साढ़े तीन बिलियन का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। रेवेन्यूज करीब 121 बिलियन डॉलर के आसपास है, मैं ताजे आंकड़े देख रहा था। एप्पल का operating profit 23 billion, net profit 19 billion dollar और ऑपरेटिंग प्रॉफिट 23 बिलियन डॉलर है। आ, एक और माइक्रोसॉफ्ट का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो बीस point five million dollar, billion dollar है और नेट प्रॉफिट 16.7 बिलियन डॉलर है। ये जो प्रमुख कंपनियां हैं, इन बड़ी कंपनियों के पास इतने अधिक मुनाफे होने के बाद भी क्या इनके पास ऐसी क्षमता नहीं थी कि एक छोटी सी गिरावट को झेल लिया जाए? और हमें यह भी ध्यान रखना जरूरी है कि पूरे कोविड के दौरान जब पूरी दुनिया में मंदी थी तो कोविड वाले क्वार्टर में पूरी बिग टेक कंपनियों के प्रॉफिट करीब थर्टी एट बिलियन डॉलर्स बढ़े थे। ये दुनिया के टेक स्पेस में jobs की फ्रेजिलिटी या उनकी कमजोरी बताता है और ये बताता है कि तकनीकी कंपनियां भले ही भारी रिजर्व पर बैठी हों, भारी कमाई पर बैठी हों, पर वो brick mortar and brick and mortar कंपनियों की तुलना में जॉब सिक्योरिटी को लेकर काफ़ी काफ़ी शेकी हैं, काफ़ी कमज़ोर हैं और सबसे ज़्यादा मुनाफा कमाने वाली कंपनियां सबसे तेज़ी से लोगों को निकाल रही हैं। ये मास layoff की परंपरा की व्यवस्था अस्सी के दशक से दुनिया में शुरू हुई थी। इससे पहले तक अमेरिका के बाजार में कम से कम मास layoff नहीं सुने जाते थे, बल्कि साठ और सत्तर के दशक में तो अमेरिका में सरकार पूर्ण रोजगार की, फुल एम्प्लॉयमेंट की गारंटी लेती थी, लेकिन उसके बाद ये प्रक्रिया शुरू हुई है। और अब केवल अमेरिका के बड़े टेक स्पेस की बात नहीं है, जब माइक्रोसॉफ्ट, नेटफ्लिक्स, अमेजॉन, Twitter जैसी कंपनियां जॉब कट्स करती हैं तो इसका बड़ा असर इनके बाकी सप्लायर्स पर, बारी बाकी पूरे इकोसिस्टम पर पड़ता है, क्योंकि टेक्नोलॉजी स्पेस काफ़ी एक दूसरे से गुथा हुआ, बुना हुआ स्पेस है। और इसलिए इन कंपनियों ने तो ग्यारह हजार निकाले, पर छोटी-छोटी तमाम कंपनियां पूरी तरह बंद हो गई।
पूरी तरह
इसमें Tesla भी शामिल है जिसने जॉब में कटौती की है। तो अगर आप ध्यान से देखें तो जो टॉप टेक्नोलॉजी सर्विस प्रोवाइडर हैं, जैसे फेसबुक, गूगल, इस तरीके अल्फाबेट जैसे टेक्नोलॉजी सर्विस प्रोवाइडर, माइक्रोसॉफ्ट जैसे प्रोवाइडर हैं, एक हिस्सा उनका है। दूसरा बड़ा हिस्सा फिनटेक कंपनियों का है। फिनटेक मतलब अमेरिका के हिसाब से फिनटेक कंपनियां जिसमें सारा का सारा क्रिप्टो स्पेस है, जिसमें ह्यूज छटनी हुई है, कंपनियां बुरी तरह बंद हुई। और अब ये समस्या सीगेट जैसे हार्डवेयर सप्लायर्स के पास की तरफ भी जा रही है, जहां पर इंटेल और जैसे हार्डवेयर कंपनियां हैं उनमें भी छटनी शुरू हो रही। और शायद शुभम, पिछले एक दशक में जब से हम टेक स्पेस को लगातार बढ़ते देख रहे हैं। डॉट कॉम बबल के बाद दुनिया ने टेक्नोलॉजी जॉबों का इतना बड़ा, इतनी बड़ी तबाही, ऐसा कत्लेआम टेक्नोलॉजी सेक्टर में नौकरियों का शायद नहीं देखा था।
इतना बड़ा। और सर इस पूरी रोजगार की तबाही में भारत कहाँ खड़ा है, भारत की क्या स्थिति है?
I N C twenty four की एक रिपोर्ट में पढ़ रहा था, पिछले छह महीनों के अंदर भारत के टेक स्पेस में करीब पंद्रह हजार नौकरियां जा चुकी हैं और वो हम लगातार रिपोर्ट करते रहते हैं, चाहे वो byjus हो या वो ब्रेनली हो या वो अनअकैडमी हो या तमाम स्टार्टअप हो। यहाँ जितने jobs कट हुए हैं, या तो जो विदेश की कंपनियां भारत में काम कर रही हैं, जैसे Twitter ने भारत का अपना पूरा स्टाफ निकाल दिया, पर भारत के टेक स्पेस में जॉब की छटनी पूरे के पूरे जो पूरा जो यूनिकॉर्न का, का की चर्चा है उसके बिल्कुल विपरीत है। हम एक तरफ चर्चा करते हैं, हमें आंकड़े मिलते हैं कि देश में सबसे ज़्यादा यूनिकॉर्न बन रहे हैं और देश के बने हुए यूनिकॉर्न जिसलिए बन रहे हैं वो नौकरियों से निकाल रहे हैं। भारत में, में नौकरियों में छटनी की या स्टार्टअप स्पेस में बेरोजगारी की समस्या कितनी गहरी है उसका अंदाज इस बात से आप लगा सकते हैं कि पिछले छः महीने में, आठ महीने में कंपनियों को फंडिंग लेने में भी दिक्कत हो रही है, उन्हें दूसरे राउंड की, तीसरे राउंड की फंडिंग नहीं मिल रही।
दिक्कत हो रही है, बिल्कुल।
और ये, आ, ये वो भारत के लिए ये उभरता हुआ क्षेत्र था और भारत में आमतौर पर उस तरीके के अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट्स, नौकरियों से निकाले जाने के बाद बेरोजगारी भत्तों जैसी कोई प्रक्रिया नहीं है। और चूंकि ये छटनी उस समय हो रही है शुभम, अंतर्राष्ट्रीय स्पेस में भी, भारत स्पेस में भी, कि जब इकोनॉमी स्लो डाउन की तरफ है, मतलब जो एक जो अर्थव्यवस्था पिछले क्वार्टर में एक्स थी वो और नीचे गिरने की संभावनाओं की तरफ जा रही है, इसलिए ये जो स्टार्टअप स्पेस में नौकरियां पिछले दो तीन साल में आई थी, उन इस, उनमें आने वाले समय में नौकरियों के रिवाइवल की गुंजाइश भी नहीं दिखाई देती। और ये काफ़ी निराशाजनक पहलू है कि दुनिया की सबसे मजबूत और समर्थ कंपनियां छोटी सी मंदी या मांग में छोटी सी गिरावट नहीं झेल सकती और तुरंत नौकरियां, नौकरियों से लोगों को निकाल रही हैं।
अमेरिकी उद्योगपति Elon Musk ने हाल ही में Twitter को खरीदा है और Twitter को खरीदने के बाद Elon Musk को अपनी इलेक्ट्रिक कंपनी Tesla के शेयर बेचने पड़े हैं। रिपोर्ट्स की माने तो मस्क ने Tesla के लगभग चार अरब डॉलर के शेयर बेचे हैं। Elon Musk ने इससे पहले अप्रैल में भी साढ़े आठ अरब डॉलर के शेयर बेचे थे। Tesla के शेयरों में Elon Musk की बिकवाली की वजह से अमेरिकी शेयर बाजार में Tesla के शेयर टूट रहे हैं, उनमें गिरावट देखी जा रही है। सर, क्या Tesla पर भारी पड़ रही है Twitter की खरीद?
ऐसा लग रहा है। हमने जब Twitter पर चर्चा की थी तो उसमें इस बात पे भी चर्चा की थी कि Twitter में जो हो रहा है, Twitter में आ, आ, जितनी बेचैनी के साथ, बदहवासी के साथ Elon Musk फैसला लेकर बदल रहे हैं और दुनिया में चीज़ें बदलने की कोशिश कर रहे हैं, उसके कारण उनकी जो मूलभूत कंपनी है Tesla, जिससे जहां से आ, से Elon Musk की पूरी आ, आ, तकनीकी सफ़र शुरू होता है, उस पर काफ़ी असर है। और दुनिया के सारे निवेशक जिन्होंने Tesla में निवेश कर रखा है या जिनके सहारे Elon Musk ने Twitter में निवेश की योजना बनाई है, Twitter को खरीदा है, वो शायद Twitter से ज़्यादा Tesla की परफॉर्मेंस को देखेंगे। और Tesla की परफॉर्मेंस में, में कुछ और भी समस्याएं हैं, जैसे Tesla को आ, आ, पावर स्टीयरिंग प्रॉब्लम के कारण अपनी चालीस हज़ार कारें रिकॉल करनी पड़ी हैं। तो Tesla अपनी चुनौतियों में जूझ जूझ रही है, चाइना के, के एंगल के कारण, चीन के साथ जुड़े होने के कारण Elon Musk की कंपनी Tesla पर जांच की संभावनाएं बनाई बन रही हैं। रूस यूक्रेन युद्ध में भी इसे भी जुड़े हुए कुछ सैटेलाइट ऑपरेशंस को लेकर Elon Musk दबाव में है और इस बीच में Twitter Tesla को ब्लीड कर रहा है। तो इसलिए हमें देखना होगा कि अमेरिका के इतिहास में कई सारे ऐसे आक्रामक अधिग्रहण हुए हैं जिन्होंने अंततः अधिग्रहण करने वाली कंपनी और जिस कंपनी का की तरफ से अधिग्रहण हुआ था दोनों को नुकसान पहुंचाया है, ब्लीड किया है। तो क्या कुछ ऐसा तो कुछ होने की संभावना अमेरिका में नहीं दिख रही।
तो ये था हमारा आज का Money Central. पूरी उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। सर, एक चलते चलते छोटी सी बात, इस बार का जो के एस है क्या इसी के आसपास है, किस्सों के सिक्के?
इस बार किस्सों के सिक्के में हम आपको आ, को कुछ ऐसे अधिग्रहणों की कहानी बताएंगे अमेरिका में जो Elon Musk के Twitter के के अधिग्रहण के करीब है और उन्होंने बड़ा तूफान मचाया था, जैसा तूफान Elon Musk के Twitter के अधिग्रहण से हुआ था। और उसके बाद फिर कहानी बिल्कुल कुछ ही महीनों में पलट गई और लगभग वो भी वैसा ही परिस्थिति थी। और उसके बाद डॉट कॉम बबल बस्ट हुआ और वो कॉर्पोरेट इतिहास का बड़ा अधिग्रहण अपने औंधे मुंह गिरा था। लगभग वैसी स्थिति हमें टेक्नोलॉजी स्पेस में दिख रही है जब Elon Musk अधिग्रहण कर रहे हैं और टेक्नोलॉजी स्पेस में डिमांड भी कम हो रही है और jobs कट भी हो रहे हैं। ये दिलचस्प किस्सा है इस बार किस्सों के सिक्के में Money9 के ऐप पर आपको मिलेगा।
और यही कि किस्सों के सिक्के की खासियत है कि जो आपको लगता है ना जो है ये था भी, कब था वो आपको किस्सों के सिक्के बताता है, अंशुमान जी बताते हैं। फिलहाल Money Central में इतना ही, कल फिर मिलूंगा आपसे शाम को सात बजे। नमस्कार।
का तमाम ये कंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।